न्यूजीलैंड के पूर्व कप्तान ब्रैंडन मैकुलम कोलकाता नाइट राइडर्स में वापसी कर रहे हैं, लेकिन इस बार IPL की ओर से सहायक कोच की भूमिका में दिखाई देंगे। Brendon McCullum Caribbean Premier League सीपीएल की टीम त्रिनिबागो Knight Riders के मुख्य कोच बनने जा रहे हैं। दोनों टीमों के मालिक Shahrukh Khan हैं। पूर्व ब्लैक कैप्स के कप्तान ने न्यूजीलैंड के लिए 101 टेस्ट मैच खेले हैं और 302 के उच्चतम स्कोर के साथ छह हजार चार सौ तिरपन रन बनाए हैं। उन्होंने 260 एक दिवसीय मैचों में छियानवे दशमलव तीन सात के स्ट्राइक रेट के साथ छह हजार तिरासी रन बनाए। दिलचस्प बात यह है कि वो दोनों टीमों में वे साइमन कैटिच की जगह लेंगे। केकेआर के साथ वो सहायक कोच के रूप में जुड़े रहेंगे और त्रिनिबागो Knight Riders में वो ऑस्ट्रेलिया के मुख्य कोच की जगह लेंगे। कोलकाता की टीम ने हाल ही में बताया था कि वह अपने मुख्य कोच जैक कालिस और सहायक कोच साइमन कैटिच को हटा रही है। मैकुलम IPL के पहले सीजन में Kolkata Knight Riders से खेले थे और पहले ही मैच में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के खिलाफ एक सौ अट्ठावन रनों की धमाकेदार पारी खेली थी।